जयनगर मधुबनी जयनगर अनुमंडल कार्यालय के समीप ही कृषि भवन प्रांगण में बुधवार को अनुमंडल स्तरीय कृषि यांत्रिक मेला 2018 का उद्घाटन अनुमंडल पदाधिकारी शंकर शरणवमी, जिला कृषि पदाधिकारी रेवती रमन, ऐसे बानी, रणधीर भारद्वाज, प्रखंड कृषि पदाधिकारी नंद किशोर पासवान व उप प्रमुख मिथिलेश पासवान ने संयुक्त रूप से दीप जलाकर किया। आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए एसडीओ ने कहा कि भारत कृषि प्रधान देश है। खेती को उन्नत करने व बेहतर उपजाऊ का श्रेय किसानों पर जाता है। सरकारी स्तर पर अनुदान के लिए सरकार ने कृषि यंत्र अनुदानित दर पर किसानों को देती है, ताकि किसान खेती के लिए अनुदान पर खेती संबंधित यंत्र ले सके। वहीं जिला कृषि पदाधिकारी रेवती रमन ने भी खेती के लिए उपयोगी होने वाले कृषि यंत्र की विशेषता और इसके लाभ की जानकारी दी। कृषि यंत्र में कृषि यांत्रिक, पंप सेट, चेप कटर, कीटनाशी दवा, रोटावेटर एवं कल्टीवेटर समेत अन्य कृषि यंत्र की प्रदर्शनी लगाई गई थी। खास बात यह है कि इस कृषि यांत्रिक मेला में पर्यावरण की सुरक्षा को लेकर विभिन्न प्रकार के पौधा का भी प्रदर्शन किया गया। आयोजित कार्यक्रम में कृषि समन्वयक उमेश कुमार, किसान सलाहकार के अलावे दर्जनों की संख्या में किसान मौजूद थे।
खुशी की दिन है कि इस कृषि विभाग के द्वारा कृषि यांत्रिकरण हेतु एक मेला का आयोजन किया गया है, जिसमें आज जो बदलते समय के साथ हमें जो आगे बढ़ना है, उसमें किस तरह से यांत्रिकरण का सहयोग प्राप्त कर हम अधिक से अधिक फसल का उत्पादन करें, आ, इसके लिए एक यांत्रिकरण मेला लगाया गया है। हम उम्मीद करते हैं कि यहाँ के लोग जो भी किसान हैं वो इसका अधिक से अधिक फायदा उठाएंगे। इस मेले में जो नई नई चीज, जो नए नए आविष्कार हुए, जो नए नए उपकरण आए हैं मार्केट में, उसको देखेंगे और उसको अपने कृषि कार्य में उसका उपयोग करेंगे। धन्यवाद।
जयनगर मधुबनी जयनगर प्रखंड कार्यालय के समीप सामुदायिक प्रशिक्षण भवन में बुधवार को अनुमंडल स्तरीय जनवरी वितरण प्रणाली दुकानदारों की बैठक एसडीओ शंकर शरणोमी की अध्यक्षता में आयोजित की गई। बैठक में एसडीओ ने अनुमंडल मुख्यालय के जयनगर के पीडीएस विक्रेताओं पर लग रहे आरोप पर जमकर फटकार लगाई। एसडीओ ने कहा कि जिन पीडीएस के द्वारा समय अवधि में कार्यों का निष्पादन नहीं किया गया तो वैसे लोगों के खिलाफ कार्यवाही संभव है। साथ ही वैसे पीडीएस का लाइसेंस भी रद्द करने के लिए अनुशंसा किया जाएगा।
वहीं जिला आपूर्ति पदाधिकारी अशोक कुमार त्रिपाठी ने बताया कि मधुबनी जिले में कुल साढ़े तीन लाख राशन के राशन कार्ड धारक है। उन्होंने कहा कि सभी पीडीएस विक्रेताओं को अंत्योदय लाभुकों को डेटाबेस से चिन्हित करना है। सभी लाभुकों का आधार कार्ड नंबर एवं खाता नंबर लेना है। पूरे जिले में राशन के राशन लाभार्थियों के मिसमैच नाम को चिन्हित कर सुधार करना है। उन्होंने कहा कि जिन लाभुकों को नए राशन कार्ड की आवश्यकता है, वैसे इच्छुक व्यक्ति अपना आवेदन अनुमंडल कार्यालय में जमा कर सकते हैं। वहीं सभी पीडीएस विक्रेताओं को निर्देश दिया गया है कि अपने अपने क्षेत्रों में सुप्रीम कोर्ट एसटी को चिन्हित कर नए राशन कार्ड के लिए आवेदन कराए। बैठक में जयनगर आपूर्ति पदाधिकारी अजीत कुमार झा, लदनिया आपूर्ति पदाधिकारी अमरेंद्र कुमार के अलावे कार्यपालक सहायक विदापति झा, सुरेंद्र कुमार, उषा कुमारी एवं सुरेंद्र पंडित समेत अन्य मौजूद थे। जयनगर से अली की खबर। हरलाखी मधुबनी आज बिहार व केंद्र सरकार गांवों के सर्वांगीण विकास के प्रति सजग है, जिसको लेकर पूरी प्रतिबद्धता के साथ सरकार काम कर रही है, क्योंकि जब तक गांवों को विकास की रोशनी से नहीं जोड़ा जाएगा, तब तक देश व समाज का विकास कतई संभव नहीं है। इसलिए आम लोगों को भी चाहिए कि सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर चले। ये उक्त बातें हरलाखी विधायक सुधांशु शेखर ने जिरौल गांव में अच्छे कोष्ठ से निर्मित तालाब घाट के उद्घाटन के दौरान कही। उन्होंने यह भी कहा कि हमें क्षेत्र के विकास के साथ साथ समाज में जागरूकता के लिए भी काम करते रहना चाहिए। जब तक समाज की मानसिकता नहीं बदलेगी, तब तक बेहतर विकास संभव नहीं है। इसलिए हम सभी को एकजुटता के साथ समाज के विकास में योगदान देना चाहिए। बताते चले कि मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना अंतर्गत हरलाखी विधायक सुधांशु शेखर ने जिरौल गांव में आठ लाख चालीस हजार की लागत से निर्मित तालाब घाट का किया उद्घाटन किया। मौके पर विधायक प्रतिनिधि अवधेश कुशवाहा, खिरहर मुखिया विकास मिश्रा, रोशन कुमार, डॉक्टर नरेश कुमार यादव, कृष्ण कुमार यादव, राजवीर यादव, परमेश्वर यादव, रामपाल मांझी, मोसफिर सदा समेत अन्य ग्रामीण भी मौजूद थे। हरलाखी से अब्दुल माजिद की रिपोर्ट। जयनगर मधुबनी बाल विकास परियोजना विभाग के द्वारा सेविका सहायिका बहाली हेतु आवेदन के अंतिम दिन बुधवार को जयनगर अनुमंडल कार्यालय के समीप बाल विकास परियोजना कार्यालय में दर्जनों अभ्यर्थियों ने आवेदन जमा किया। प्रभारी सीडीपीओ सहेले सरपना कुमारी ने बताया कि सेविका सहायिका बहाली के लिए सरकारी आदेश के तहत 13 जून से जयनगर बाल विकास परियोजना कार्यालय पर आवेदन जमा लिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जयनगर प्रखंड के सभी 15 पंचायतों में सेविका के 41 एवं सहायिका के 46 पद के लिए अभ्यर्थियों के द्वारा निर्धारित के अंतिम दिन बुधवार को आवेदन जमा लिया गया। आवेदन की अंतिम तिथि होने के कारण आज बाल विकास परियोजना कार्यालय पर भारी भीड़ देखी गई।
बासोपट्टी थाना इलाके के फेंदगांव में बिजली की करंट से मौके पर ही मिस्त्री की मौत हो गई। घटना बुधवार की सुबह सात बजे की बताई जा रही थी। मृतक की पहचान इसी थाना इलाके के पतौना गांव निवासी 25 वर्षीय मनोज कुमार यादव के रूप में हुई है। घटना के विरोध में लोगों ने कलुआही बासोपट्टी मुख्य सड़क को सुबह से शाम तक घंटों जाम कर उग्र प्रदर्शन व आगजनी किया। परिजनों ने बिजली जी व संबंधित ऑपरेटर पर लापरवाही का आरोप लगाया है। मृतक की पत्नी रिंकू देवी के बयान पर पुलिस ने जेई नीलेश कुमार व संबंधित ऑपरेटर के विरुद्ध केस दर्ज कर लिया है। जानकारी के मुताबिक मृतक 11000 फॉल्ट लाइन को ठीक करने के लिए फेंदगांव स्थित हजामटोल में ट्रांसफार्मर के निकट पोल पर चढ़ा था। पोल पर चढ़ने से पहले पावर हाउस से लाइन कटवा दिया गया था। इसी दौरान लाइन जोड़ते ही पुनः लाइन आ गया, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। मृतक मनोज कुमार यादव बिजली विभाग में दो सालों से मानव बल के रूप में कार्य कर रहे थे। घटना से आक्रोशित सैकड़ों लोगों ने बासोपट्टी के बभंदे चौक पर शव के साथ सड़क जाम कर दिया। घटना को लेकर आक्रोशित लोगों की भीड़ उग्र प्रदर्शन करने लगी। लोगों ने सड़क पर टायर जलाकर आगजनी भी किया। सड़क जाम से सुबह आठ बजे से ही बासोपट्टी कलुआही मुख्य सड़क पर आवागमन बाधित हो गया है। दर्जनों गाड़ियों की कतारें लग गई है। आक्रोशित भीड़ मृतक के परिजनों ने इस घटना में लापरवाही बरतने को लेकर बिजली जेई व अन्य बिजली कर्मियों पर प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई करने की मांग कर रहे थे। वहीं मृतक के परिजनों ने उचित मुआवजा दिए जाने की भी मांग की है। मृतक के भाई संतोष यादव ने बताया कि मिस्त्री 11000 लाइन में गड़बड़ी को ठीक करने फेंदगांव गया था। वे जेई से लाइन बंद कराकर पोल पर चढ़े। जब लाइन ठीक कर ही रहे थे कि फिर लाइन दे दिया गया, जिससे तत्काल घटनास्थल पर ही मौत हो गई। परिजनों का आरोप है कि दो दिन पहले ही जेई ने मृतक को किसी बात को लेकर धमकी भी दिया था। साजिश के तहत मारने का आरोप लगाया गया है। हालांकि आरोप से जेई ने इनकार किया है। सड़क जाम स्थल पर बीडीओ मनीष कुमार सिंह, बासोपट्टी थाना पुलिस के साथ हरलाखी थाना अध्यक्ष संजय कुमार लोगों से वार्ता कर सड़क जाम हटाने में जुट गए। समाचार प्रेषण तक पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बासोपट्टी थाना अध्यक्ष संजय कुमार ने बताया कि लोगों को शांत करा लिया गया है। लापरवाही के आरोप में जेई और ऑपरेटर पर केस दर्ज कर लिए गए हैं। हरलाखी से अब्दुल माजिद की खबर।
हरलाखी मधुबनी प्रखंड क्षेत्र में शाम होते ही बिजली गुल होने से स्थानीय लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं दिन भर बिजली की आंख मिचौली का खेल चलता रहता है। एक तरफ सूबे में हर गांव व कस्बे में घर घर 24 घंटे बिजली दिए जाने के दावे किए जा रहे हैं। हर पंचायत में इच्छुकों को मुफ्त बिजली कनेक्शन देने के लिए शिविर लगाया जा रहा है, तो वहीं दूसरी ओर बिजली आपूर्ति के नाम पर जमीनी हकीकत कुछ और ही देखने को मिल रही है। 24 घंटे बिजली आपूर्ति के नाम पर महज 8 से 10 घंटे बिजली सप्लाई किया जा रहा है। विभागीय लापरवाही के कारण आलम यह है कि शाम होते ही बिजली गुल हो जाती है और पूरी रात आंख मिचौनी चलती रहती है। लोग दिन भर अपने काम से थककर रात में भीषण गर्मी के कारण चैन की नींद नहीं ले पाते हैं। स्थानीय उपभोक्ताओं ने बताया कि बिजली विभाग के लापरवाही से सरकार के सभी दावों की पोल खुल रही है। एक तो दिन भर बिजली की आंख मिचौनी चलती रहती है और शाम होते ही बिजली गुल हो जाने से आम लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। उपभोक्ताओं को 24 घंटे के अंदर पूरे एक घंटे सही से बिजली नसीब नहीं हो रहा है। संबंधित बिजली कर्मी से बिजली की स्थिति की जानकारी लेने पर कभी शटडाउन तो कभी ऊपर से बिजली नहीं रहने का हवाला देकर उपभोक्ताओं को टरका दिया जाता है। इस संबंध में विद्युत कनीय अभियंता रामलखन राम ने बताया कि बिजली की समस्या ऊपर से बनी हुई है। समस्या से वरीय पदाधिकारी को अवगत कराया जा चुका है। शीघ्र समस्या के निदान को लेकर पहल की जाएगी। हरलाखी से अब्दुल माजिद की खबर।
Jaynagar city चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि जयनगर और आसपास की खबरें सबसे पहले आपको मिले।